स्वामी जी महाराज की। हम दासन को बता रहे हैं चतुर्थ पद के ही माध्यम में, चतुर्थ पद के ही संबंध में। बिहारी दास दुर्लभ लहो तन पूर्वे सब काम, ना तर जइए रायगा भजले श्यामा श्याम। महाराज कहे हैं, ये मनुष्य जन्म बड़ी दुर्लभता से मिलो है और याते सारे काम पूरे होंगे। जो बड़े से बड़ा कार्य है बिहारी बिहारन की प्रसन्नता, उनकी प्राप्ति, उनका अंग संग, या मनुष्य जन्म ते ही प्राप्त हो गए है। ना तर जइए रायगा भजले श्याम। महाराज श्री कहे हैं, रायगा माने बेकार, बिहारी बिहारन को भजन कर ले, हरि भज हरि भज। ना तर जइए रायगा, बेकार चला जाएगा। अगर ये भजन नहीं हुआ तो मिट्टी के मोल ये तन है माटी को डेला, ये तन है माटी को डेला, बूंद परे गर जाई। जैसे मिट्टी का डेला बूंद पड़ने से गल जाता है, उसी प्रकार ये शरीर क्षीण भंगुर है। अति दुर्लभ होते हुए, दुर्लभ हो मानुषो देहो देही नाम क्षीण भंगुर। अति दुर्लभ होते हुए लेकिन ये क्षीण भंगुर है, पता नहीं कब समाप्त हो जाए। देही नाम क्षीण भंगुर है तत्रापि दुर्लभम मन्ये वैकुंठ प्रिय दर्शनम। लेकिन मनुष्य देही से भी ज्यादा दुर्लभ हरिदासों का संग, जो शरणागत हैं, जो बिहारी बिहारन के श्री शरणों में अनुराग करते, उनका संग मनुष्य जन्म से भी दुर्लभ है। प्रेमी रसिक जनों, इसलिए हरि भजन पे चतुर संप्रदाय सभी आचार्य मान भाव सभी मुक्त कंठ सो कहे हैं। श्री भगवान कृष्णचंद्र गीता जी में कह रहे हैं, अनन्य चेता सततम यो माम स्मृति नित्य सह तस्याहम सुलभ पार्थ नित्ययुक्तस्य योगिनः।
जो मेरा अहर ने चिंतन मनन करे है, वो निश्चित ही मेरे को प्राप्त करता है। अनन्य चेता, मेरे में अनन्य भाव से मन दिया है, वो निश्चित ही मुझे प्राप्त करता है। प्रेमी जनों, हरि भजन अनन्य भाव से हरि भजन। तो भजन रूपी जो चिंतामणि है, जो रतन है, वाकू खोए के और कूड़ा करकट अगर लेते हैं तो अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मारना ही तो हुआ। तू हरि भज हरि भज, छाण मान न रतन को। मांझा प्राणी मांझा, हरि भजन कर, हरि भजन कर, बिहारी बिहारन को भजन कर। या अमूल्य रतन को, हरि भजन रूपी रतन को, मनुष्य जन्म रूपी रतन को तू अपने हाथ से मत छोड़े मत छोड़े। एक एक क्षण, एक एक मिनट सेकंड, एकमात्र बिहारी बिहारन की <coughs> प्रसन्नता के लिए ही प्राप्त भयो है। इसलिए सभी आचार्यों का मत है। गुण संग विनुर्धुव माम भजंतु विचक्षणा। त्रिगुणों की आसक्ति हटा के भगवान कहते हैं, प्रत्येक क्षण मेरा भजन करो। माम भजंतु विचक्षणा। प्रेमी रसिक जनों, आचार्य जन, संत जन हमको बहुत प्रकार से हरि स्वयं समझाते हैं। तो अनुमाग्यो आगे आवे गोजू पल लागे पल को। तो नाना प्रकार से महाराज बता रहे हैं। सुखमेंद्रिय कम दैत्या दे भोगेन देही नाम सर्वत्र लभ्यते देवाद्यथा दुखम दुखो मयत्नतः। श्री प्रहलाद जी कह रहे हैं कि इंद्रियों के द्वारा भोगे जाने वाले सुखो प्रारब्ध के अनुसार सभी योनियों में प्राप्त होते हैं।
सुखमेंद्रिय कम दैत्या दे भोगेन देही नाम। सर्वत्र लभ्यते देवाद्यता दुखमयत्नतः। जैसे बहुत प्रयास करने के बाद भी दुख आ जाता है, उसी प्रकार बहुत से प्रयास करने के बाद कोई प्रयास भी नहीं किया जाए, फिर भी सुख भी आता है, सुख और दुख। जो पल लागे पल को, जैसे आँखों के पलक सहज भाव से अपने कोई प्रयास नहीं करना होता है आँखों के पलकों को उठाने में और दबाने में, अपने आप सहज। ऐसे ही प्रारब्ध के अनुसार संसार के सुख और दुख भी जैसा जैसा निज कृत कर्म भोग सब रहता। लेकिन ये मनुष्य जन्म मिला किस लिए? प्रारब्ध के अनुसार कोई भोग है, उनको भोगना भी हरि की सहज भाव से, निर्विकार मन से भोग ले तो ये भी हरि भक्ति में घबरावे नहीं और अहंकार न करे, ये भी हरि भक्ति में और हरि भक्ति के लिए, हरि प्रेम के लिए संतों का संग करके बराबर प्रयत्नशील रहे, बराबर प्रयत्न से प्रत्येक क्षण सोचता रहे कि मेरो भजन कैसे बनेगा। तत्प्रयासो न कर्तव्यो यत आयुर व्यय परम। न तथा बिंदते खेमम मुकुंद चरणाम्बुजम। प्रहलाद जी कह रहे हैं, जो स्वयं मिले वाले सुख प्रारब्ध के अनुसार उनके लिए जो बराबर प्रयास करते हैं, मन को उसी में पगा के रखते हैं। हाँ, कर्तव्य करने वाला कर्तव्य करना है, लेकिन मन को प्रभु के लिए सौंपना है। कर्तव्यो यत आयुर्व्यय परम। महाराज बोले, श्री प्रहलाद जी बोले, आयु को व्यर्थ ही खर्च करना है। अगर क्योंकि न तथा बिंदते खेमम मुकुंद चरणाम्बुजम, क्योंकि हरि के चरणार बिंदों का चिंतन छोड़ के और नाना प्रकार के सुखों के लिए चिंतन करता है, तो वो हरि के चरणारविंद जो सर्व सुखदायक हैं, परम सुख को देने वाले हैं, वो चिंतन से मन हट जाएगा। अगर संसार का और नाना प्रकार के संसार के सुखों का अगर चिंतन है तो। तत्प्रयासो न कर्तव्यो। प्रहलाद जी बोले, इसलिए ये प्रयास करना कर्तव्य नहीं है वह प्राणी मात्र का, मनुष्य का।
अन्य जो योनि हैं, नए कर्म कर रहे हैं, वो भी भोग हैं, और जो पुराने भोग भोग रहे हैं, वो भी भोग हैं। लेकिन यहाँ नए कर्म करते हैं, वो हरि प्राप्ति के लक्ष्य में ये मनुष्य जन्म और पुराने कर्म, पुराने भोग हैं, वो भी हरि भक्ति के हेतु वर्धक होते हैं, हरि भक्ति को बढ़ाने वाले होते हैं। लेकिन कब? निर्विकार मनते, उनको सहज स्वीकार। जो कछु कियो सो लाडली लाडली करे सो होय, और लाडली करे सो होई गो, निर्भय वह तू सो। जामे हरि प्रसन्न रहे, सोई कीजे बात, अपनी चाह न उपजे, यही खेम कुशला। सबसे बड़ी खेम और कुशला तो यही है, बिहारी बिहारी के श्री चरणों में हमारा अनन्य भाव, इससे बड़ी खेम कुशला प्रसन्नता इस जीवन की दूसरी नहीं है। ओस की बूंद ते प्यास न बहाजे, जब लो हरि सागर नहीं साजे। हे प्रेमी रसिक जनों, भक्त जनों, संसार के जितने भी सुख हैं ओस की बूंद के बराबर हैं। ओस की बूंद ते किसी की प्यास भाग जाएगी? नहीं, ज्यों की त्यों पर प्यासे कुछ नहीं, कभी तृप्त नहीं। इसमें अपने मूल समय को गंवाते हैं। जब लो हरि सागर नहीं साजे, हरि सागर रूपी जो सुख है, हरि प्रेम रूपी जो सुख है, हरि चिंतन रूपी सुख है, चिंतन रूपी सुख है, चरणों का चिंतन। ऐसे मर जो बहोर न मरिए, चरण कमल चित चिंता धरिए। हे प्रेमी रसिक जनों, अब की बार ऐसे मरना है, फिर कभी दोबारा मरना नहीं पड़े। वो कब हो सकता है? चरण कमल चित चिंता धरिए। चित्त में बिहारी बिहारन के चरण कमलन को चिंतन होवेगो तो फिर कभी मरना नहीं पड़ेगा। संसार का चिंतन होगा तो बार बार मरना और बार बार जन्म लेना, कीड़ा मकोड़े, गधा घोड़े, नाना प्रकार की योनियों में ये प्राणी अनभिज्ञता से अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मारता है। अहर्निश श्री हरिदास श्री हरिदास श्री हरिदास श्री हरिदास शरण तिहारे श्री हरिदास, मन क्रम वचन विचार, समझे भयोदास। करम कठिन बहु जोनिन भ्रम्यो, भ्रमत रहो गर्भवास, तेह सुमिरत भय भीत भय आनत, मानत हूँ तन त्रास। माया प्रबल परम दारुण में, लेनन दे तो सास।
ये माया परम दारुण में है, प्रबल है, ये जो है वो सासू ना है। लेकिन स्वामी जी बिहारी जी महाराज के श्री चरणार बंदों में अनन्य तो कब हूँ काल न ख्याल करत डर भूल तिन तन सकत निहार, कह न सकत निशंक सुदृढ़ भक्त सो तो माया रही लटी हुए यार। प्रेमी रसिक जनों, अभी पद सुना माया को सब जग भजे, माधो भजे न कोई, और जो कदापि माधो भजे तो माया चेरी हो। अरे माधव को भजन यानी हरि को, बिहारी बिहारन को भजन तो कियो नहीं, और संसार को भजन करते रहे, संसार के सुखों की चाहना करते रहे, तो माया को सब जग भजे, माधव भजे न को, जो कदापि माधव भजे, रसिकन की कृपा से, संत गुरुन की कृपा से एक जन्म को अगर माधव के श्री चरणों में लगा दिया तो माया चेरी हो, जो माया है ना तुम्हारी चेरी हो गई, तुम्हारी दासी हो जाएगी, और ऐसी दासी हो जाएगी, अनन्य भाव से बिहारी बिहारी के श्री चरणों में अनुराग है तो ऐसी दासी हो जाएगी, ये तुम्हारा अहित भी नहीं कर सकती है। जब चेरी होके मालिक बन के आएगी तो अहित हो जाएगा, तेरी दासी बन के आएगी, गुलाम बन के आएगी तो फिर अहित नहीं करेगी। जाको धन जामे लगे सोई सांचो होई, पावे नित्य बिहार को और लहो ना को। धन में बड़े अवगुण हैं, लेकिन ये धन संत सेवा में, गौ सेवा में, गरीबों की सेवा में, माता पिता की सेवा में, ठाकुर की सेवा में, भक्तों की सेवा में, अगर ये सेवा प्राण है ये धन, तो ये अमृत हो गया, ये अमृत को देने वाला हो गया। और केवल स्वार्थ, स्वार्थ, केवल स्वार्थ वही मन टिका हुआ है, तो निश्चित ही उस धन में अगर मन रह गया तो सरब बनना पड़ेगा। बोलो बिहारी जी महाराज। तो माया चेरी हो रहे चरणन लपटानी, तो बिहारी बिहारिन को दास हुए अनन्य भजन करबे माया तुम्हारी सेवा करने लग जाएगी। ज्यो मलियज के संग रहे सौरभ सरसानी, मलियज यानी चंदन, चंदन में सहज अपने आप ही सुगंध रहती है चंदन के संग, ऐसे ही बिहारी बिहारी के श्री चरणार बंदों के संग अपने आप सारे सुख नतमस्तक रहते हैं, सारे ही सुख नतमस्तक रहते हैं।
हरिस्मृति सर्वव्याधि विनाशनम। श्री हरदास नाम रुच, श्री हरदास नाम सुच, श्री हरदास नाम लिए जाए दुख दोष मुच। सारे दुख और दोषों का मोचन एकमात्र श्री हरदास नाम से हो जाता है। और दुख और दोषों का मोचन के साथ साथ परम वस्तु, नित्य वस्तु, निर्वध वस्तु सर्वोपर नित्य विहार प्राप्त होता है। बताइए। तत्प्रयासो न कर्तव्यो, यत आयुर्व्य परम। प्रहलाद जी कह रहे हैं, इसलिए ये प्रयास करना, नाना प्रकार के सुखों के लिए प्रयास करना, आयु को व्यर्थ ही गमाना है। प्रयास तो हरि भजन का करिए, चिंतन करिए, मन को लगाइए। गृहस्थियों को गेही संग्रह पर हर संग्रह करे विरक्त, ये दोनों जानी हरि आज्ञा ते वितरक। गृहस्थ परिवार है, उनको सेवा करना उनका धर्म बनता है, इसलिए उनको संग्रह भी करना होता है, उनको ड्यूटी भी करनी होती है। लेकिन उस ड्यूटी को बिहारी जी महाराज की ड्यूटी माने, बिहारी जी महाराज की सेवा माने। कोई भी कार्यरत होते हैं, ये अपने भाव ही तो बदलने, बात भाव की। और व्रतों को आचार्यों की दृष्टि में व्रतों को संग्रह नहीं करना चाहिए। वो हरि आज्ञाते व्यतिरिक्त हुए जमदूत हवाले। अगर कोई संग्रह व्रत के पास, तो वो संग्रह अगर संत सेवा के हेतु है, गौ सेवा के हेतु है, और सेवा के हेतु है, अपने चमकने के लिए नहीं है, अगर किसी के पास है तो तो अच्छा है। क्योंकि एक महाव्रत होते हैं, महाव्रतों के पास एक प्रतिशत कभी संग्रह नहीं होता है। खइये मांग मधुकुरी, रहिए पूता दुरादुरी, ऐसी जीवनी। लेकिन जो आश्रमी होते हैं, आश्रमी, ग्रही, गुसाई, महाव्रत, इस प्रकार बताया। तो जो ग्रही हैं उनको संग्रह की, गुसाई उनको संग्रह की, और जो आश्रमी है आश्रम बना के सेवा करते हैं, भक्तों को सुख देते हैं, भक्तों को लगाते हैं, उनको भी संग्रह की जरूरत है। लेकिन कसौटी यहां है, संग्रह करने के बाद कहीं मन तुम्हारा उसमें अटक न जाए। कोशिश ये करनी चाहिए, धर्यो बुरो धरिबो बुरो आवे सोई पाओ, श्री कुंज विहारिन लाल के उमग उमग गुण गाओ। ललित मोहन देव जी महाराज हमारे आचार्य प्रवर, उनकी एक रहनी का स्मरण करते हैं।
सब जगह विख्याति थी कि ललित मोहनी देव जी महाराज कोई संग्रह नहीं करते हैं। लेकिन लेख में आता है कि सोने चांदी इतने जो है चढ़ाए जाते थे कि पीली और सफ़ेद भूमि हो जाती थी महाराज जहाँ विराजते उनके सामने। तो उनको सोनी से इकट्ठे करके हाथ से नहीं छूते थे। पैसा साधु पाप, पैसा पापी साधु को परस लगावे पाप, दूर करे गुरु इष्ट सो उपजावे संता। ऐसी रहनी थी। स्पर्श नहीं करते थे। झाड़ू ते इकट्ठे करके और एक घड़ा में भर दे। और घड़ा में भर के साथ के साथ बाज़ार बेच के संत सेवा कर दे। बोलो बिहारी महाराज। संग्रह एक दिन से दूसरे दिन के लिए ऐसे ऐसे संत महापुरुष, ऐसे हमारे प्राण जीवन रसिक मानवा। अखंड संत सेवा इस तरीके से। एक और साहूकार ने सुना श्री स्वामी ललित मोहनी देव जी महाराज का प्रकरण कि ललित मोहनी देव जी महाराज संग्रह नहीं करते हैं, कैसे आश्रम को चलाते हैं, किस तरीके से, बहुत भाई रहनी है, कोई ज़रूरी है कि दूसरे दिन भंडारो हो गई, मधुकरी करके पाओ, जाता स्वतंत्र, एकदम अपने आप में दृढ़। महाराज श्री सहज विराज रहे, वो साहूकार आयो, एक हीरा लाया। हीरा लाया तो हीरा को महाराज श्री के चरणों में भेंट किया और शाम का समय, वो ये परीक्षण के लिए शाम का समय आरती होने वाली है, थोड़ा ही समय है, अब हीरा को रखेंगे नहीं तो क्या करेंगे, बेशकीमती है ये, इसलिए लाया। महाराज बोले भाई गलत समय पे लाए हो सेवा, कि जय जय मेरो अभी भाव, आप किसी चरणों में आप जो जानो करो, तुम जानो महाराज, ये तो सेवा जैसो मेरे मन में प्रेरणा भई, मैं आपके श्री चरणों में। महाराज बोले अच्छा हाँ, कोई ऐसे संत थे पूर्व आश्रम के, उन्होंने उनको जो है हीरा को गलाना जानते थे, हीरा को फूंकना। बताते हैं किसी से सुना भारत में इस वर्तमान में हीरा फूंकने वाले केवल पाँच व्यक्ति हैं, ऐसे सुना। अब शायद चार रह गए, एक जो है यहाँ वृंदावन में ही थे एक बाबा, वो पधार गए तो अब शायद चार रह गए होंगे, जैसा भी ऐसा सुना। हीरा फूंकना हर एक कोई नहीं जानता, लेकिन वो हीरा फूंकना जानते थे। उन्होंने कहा ठीक है। महाराज ने बोला अरे लाला, और हाँ जय हो महाराज, कि हीरा को फूंको। हीरा फूंकने में जब कैसी कैसी अलग प्रकार की वस्तु की जरूरत पड़ती है, जो कि मिलना बड़ा दुर्लभ होता है उनका, बहुत कड़ाई से मिलती है वो, जल्दी नहीं प्राप्त होती है।
तो जैसे तैसे वो एकत्रित करके उस हीरा को महाराज की आज्ञा के अनुसार फूंक दिया और फूंक के आरती हुई है। और बिहारी जी महाराज का सैन भोग में जो बीरी प्रसाद बीरी प्रसाद और भोग लगाया और बीरी भोग लगाया मोहनी बिहारी जी महाराज का और बीरी भोग लगा के और सभी बीरियों में यानी सभी पानों में थोड़ा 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 थोड़ा, क्योंकि संत एक आध थोड़ा ही, सात सौ संत थे उस समय करुआधारी। सबको जो है थोड़ा थोड़ा सब बीरियों में भोग लगा के ठाकुर का सबको बांट दिया। वो साहूकार अचंभे में रह गया कि धन्य हो, जो सुना उससे भी अधिक पाए गई। बोलो स्वामी जी महाराज की रीति होती है महापुरुषों की। आज उनके नाम को, यश को हम गा रहे हैं, ऐसी रहनी थी महाराज। तो किसी प्रकार अगर संत लोग, आश्रमधारी लोग संग्रह करते हैं तो उनका संग्रह एकमात्र सेवा के हेतु हो, कहीं उसमें धोखे से मन नहीं चिपक जाए, नहीं तो सर्प बनना पड़ेगा। चाहे कोई संत है, चाहे कोई ग्रस्त है, कानून सबके लिए है, या जन्म लेना पड़ेगा फिर पुनः उसके कारण से। एक और संत गुरु सुनाते तो प्रेमी जनों, चाहे तुम ग्रस्त में हैं, तुमको भी सावधान रहना, ये नहीं है कि तुमको तो छूट है, सेवा करने की छूट है, कमाने की छूट है, संग्रह करने की छूट है, लेकिन उसमें आसक्ति करने की छूट नहीं है, उसका सदुपयोग करने की छूट है। बोलो स्वामी जी महाराज की। तो एक प्रसंग है, एक संत जी थे, उनके एक शिष्य थे, वो शिष्य सहज जो है वृंदावन से भ्रमण के लिए बाहर चले गए। बाहर चले गए तो पुराने समय पर पाँच रुपया, दस रुपया, एक रुपया हो तो बहुत था पुराने समय पर। तो देवयोग से, हरि इच्छा से उनकी मृत्यु बाहर ही हो गई, वृंदावन वापस नहीं आ पाए, ऐसा हो जाता है। इसलिए वृंदावन छोड़ना है बड़ी चूक। गुरुजी को चिंता, भाई मेरा शिष्य बड़ा सुघड़ था, आज्ञाकारी था, लेकिन उसकी मृत्यु बाहर हो गई। देखा कि वो गुरुदेव पहुंचे हुए थे।
देखा कि मेरा शिष्य कहाँ है? देखा कि तो सर्प बन गया है। उन्होंने चिंतन किया, सर्प तो जब बनता है जब पैसा में आसक्ति हो, तो पैसा में आसक्ति का मतलब यहाँ बाकी किताब, कापी, पाठ की और बिस्तर यहाँ भी है कुटिया में, जहाँ भी, तो बाकू देखें तो सही कहाँ है वो। तो देखियो तो शिष्यन तो दिखवायो सामान, तो भाई देखो वो अगर सर्प बना है तो फिर यही है, यहाँ आश्रम में ही है कहीं ना कहीं, क्योंकि हमको वो सर्प के रूप में दिखा है। हमारा कल्याण करना एक कर्तव्य बनता है गुरु होने के नाते से। तो क्योंकि गुरुदेव सहज ये भावना रखते हैं, बिहारी बिहारिन ये आपके दास हैं, आपके श्री चरणों में अनुराग कर पाए इस दास के माध्यम से, इनको अपनी अपनी बाजू में इनकी बाजू लेके उनका तारण कर दो, ये चिंतन होता है। बिना गुरु कृपा से शिष्य का तारण नहीं होता है। तो श्री गुरुदेव जी ने सामान ढूंढवायो तो एक कापी ग्रंथ था जिसका पाठ करते थे, उस ग्रंथ में पुराने समय पे पांच रुपया रखे, चांदी के होंगे या कागज के होंगे जैसे भी, पांच रुपया रखे तो पांच रुपये के सहारे ही एक श्याम को बच्चा और ग्रंथ में यानी पुस्तक में लूट रहे हो। और जब उन्होंने देखा तो वो कुल बनाने लगे। अरे महाराज को देखा, महाराज देखो आप जो कह रहे थे सत्य बात है, ये सर्प बन गया। भाई यही तो बात है, आसक्ति रह गई, पैसा में आसक्ति रह गई। भजन करने के बाद भी अगर पैसा में आसक्ति रह गई, सर्प बन गया बेचारे। लेकिन समर्थ गुरु थे, उन्होंने क्रिया अपना ली कि ठीक है, इनका पांच रुपए का संतों का और ठाकुर जी का भोग लगा के संतों का भंडारा कर दीजिए, सामान मंगवाइए तुरंत पांच रुपए का, तुरंत सामान मंगवाया और ठाकुर का भोग लगाया बना के हलवाईगर के द्वारा, और संतों का भंडारा, और जय जयकार बोली। जैसे जय जयकार बोली और वो प्राण पखेरु उस सर्प के उड़ गए। सर्प जो है वो संत जी सर्प योनि से छूट गए और ठाकुर जी के धाम को चले गए। बोलो बिहारी जी महाराज। प्रेमी रसिक जनों, वो समर्थ गुरु थे, बहुत सावधान रहना है। यह सुख दुख दे जाए, ये जो सुख समझ रहे हो ना, यही तो दुख दे के जाता है। तृणादपि सुनीचेन तरोरपि सहिष्णुना अमानिना मानदेन कीर्तनीय सदा हरि। अमानी बन के रहना चाहिए, मान पात्र को मान दे, स्वयं अमानी, मान की चिंता नहीं करे। और तरोरपि सहिष्णुना, वृक्ष से भी ज्यादा सहनशील हो।
इस तरीके से जो गुण है और भजन साधना, कीर्तना से हरि का हमेशा हमेशा भजन, चिंतन, श्री हरिदास श्री हरिदास श्री हरिदास श्री हरिदास। तो ये जन्म तुम्हारा तो सफल है ही, लेकिन तुम्हारी कृपा से तुम्हारे परकर का, तुम्हारे आचरणों के अनुगामियों का भी जवन जन्म सफल हो जाएगा। चाहे तुम वृंदावन में रहते हो, बाहर रहते हो। एक के भजनशील होने के कारण, एक प्रहलाद जी के भजनशील होने के कारण महापापी उनके पिताजी, उनका कल्याण हो गया, परिवार का कल्याण हो गया, नगर के नगर का कल्याण हो गया। लेकिन होनी चाहिए शुद्ध भक्ति और सभी भजन परायण हो। ओहो, कहना ही क्या है? तो हरि भजे हरि भजे। महाराज कह रहे हैं, इसलिए हरि का भजन करो। भगवत रसिक नन्य हो सतगुरु की दाया। माधो सो मन लगे, मोह मद छूटे माया। तो सतगुरु की जब दया होती है संत गुरु आचार्यों की तो निश्चित ही माधव में बिहारी बिहारन में मन लग जाता है और मोह मद माया ये क्रमशः छूट जाते हैं। चिंता की बात नहीं, निश्चित छूट जाते हैं, मन बस में हो जाता है। स्वामी जी महाराज की, स्वामी जी की कृपा इतनी बलवती है, सोच भी नहीं सकते, इतनी बलवती है। नित्य धाम बरबाम ढिंग, ईश्वर मन नहीं जात। वो नित्य निर्वध तत्व श्रीहरदास नाम जाप करने से प्राप्त होता है। तो यहाँ के सुखों की तो चलाई क्या, लेकिन भक्तों की ये गरिमा महिमा और स्वभाव होता है, सुखों के, यहाँ के सुखों से भक्ति को नहीं नापते हैं, वो बेकार होते हैं जो ये सोचें कि हम तो बहुत भजन किया लेकिन हमारे पास तो परेशानी आ रही है। एक कई एक ऐसे बहुत दिन, कितने दिन, दस साल हो गई हमको कंडीशन का, लेकिन महाराज जी परेशानी सी बड़ी आ रही। अरे बाबरे हो, भजन को यहाँ के प्रारब्ध से इससे जोड़ रहे हो, अगर इससे जोड़ेंगे तो प्रभु जोड़ेंगे। तुम तो निष्काम भाव से भजन करो। लाड़ो तुम्हें लड़ाए, जीव तो गुण गाए, दुखे सुखे शमी कृत्वा लाभा लाभो जया जयो। यद्यपि ये निश्चित है कि तुम्हारे कष्ट रहेंगे नहीं, क्या तो तुमने ढंग से भजन साधना नहीं करी, अन्य भाव से नहीं किया, केवल दिखावाबाजी है। महाराज श्री कहते हैं, बिहारी देव जी महाराज, भक्त भक्त के बल बढ़ो, शाकत बित इतराई, ये रातो मातो चकचको, वह निघट गए बिल्लाए। भक्ति भक्त यानी भक्त भक्ति के बल पर अपने आप को सौभाग्यशाली सबसे बड़ा मानता है, चाहे उसके पास कितने भी कष्ट। सुदामा जी को देखो, कोई को देखो, भक्तमाल में नाना प्रकार की बड़ों की कथा है।
तो भक्त जो भक्ति के बल पे अपने आप को बड़ा मानता है, संसार के वैभव के दृष्टि पर बड़ा नहीं, ये तो पकड़ने वाला, आत्मा का हनन करने वाला होता है। अगर वैभव है तो बहुत अच्छी बात है, उनकी सेवा के लिए है, बड़ी खुशी की बात है, लेकिन उसका अहंकार नहीं होना चाहिए। बोलो बिहारी जी महाराज। तो भक्त भक्ति के बल बड़ो, शाकत बित इतरा। जो शाकत हैं, अभक्त हैं, क्षुद्र देवाओं की उपासना करते हैं, वो वित्त के कारण इतराते हैं, धन के कारण धन हो जाए वो इतराते हैं। और जो भक्त हैं वो भक्ति के बल से अपने आप को सौभाग्यशाली और आनंद में हमेशा रहते हैं। इनमें और उनमें क्या फर्क है? तो भक्त भक्ति के बल बड़ो साकत बित इतराय। यह रातो मातो चकचको। ये जो अनन्य भक्त हैं, ये प्रत्येक स्थिति में राते माते चकचके रहते हैं, इनको परेशानी छूती नहीं है। इन्होंने मन बिहारी बिहार के श्री चरणों को, मन ही तो कारण है दुख और सुख का, बिहारी बिहारन के चरणों को दे दिया है मन। तो तो ये तो रातो मातो चकचको, और वो निघट गए बिल। संसारी लोग अगर वो धन खत्म हो गया किसी तरीके से, किसी कारण से, निकट गए बिल्ला, वो रोता है, बिल बिलाता है, ऐसा हुआ वैसा हुआ, वही चिंतन होता है, वही चिंतन। कई तो लोग जो है हार्ट अटैक ही हो जाता है किसी प्रकार से, धन की हानि या जन की हानि, क्योंकि उनका मन वहां लगा होता है, उसी गम में, उसी चिंतन में हार्ट, तो क्या होगा फिर दोबारा पुनः जन्म इस कचड़े में मिलेगा। तो ऐसा नहीं करना है प्रेमी जनों, अपने आप को शरणागत का स्वरूप है। जैसे कोई घोड़ा को किसी को बेच दे तो उस लेने वाले को घोड़ा के दाने पानी की चिंता करनी है, बेचने वाले को नहीं। ये विश्वास ऐसे हमने अपने आप को बिहारी बिहार के श्री चरणों में, स्वामी जी के श्री चरणों में सौंप दिया है। तो हे प्यारे आप जानो, हम तो आपके श्री चरणों में हैं, करने वाले कर्तव्य को सेवा मान के उनकी सेवा है कर रहे हैं। आप जैसे राखो, ये समर्पण भाव। स्वामी जी महाराज ऐसा दीन भाव, समर्पण भाव, अनन्य भाव, नाम जाप, ये सुख सोन प्यारे प्रेमी जनों, एक जन्म में क्या बहुत जल्दी ही अनंत जन्मों के कष्ट समाप्त हो जाएंगे। स्वामी जी महाराज तो हरि भज हरि भज छाण मान न रतन को।
मन मेरे भजिले श्री कुंज विहार। सब सुख सागर रूप उजागर, अंग संग प्रीतम प्यारी। वृंदावन घन नवन कुंज में केली करत भुज। बिहारी बिहारी न दास लड़ावत जीवन प्राण हमारी। जीवन प्राण हमारी, जीवन प्राण मन मेरे भजले कुंज बिहारी। मन मेरे भजले श्री कुंज बिहार। स्वामी जी महाराज की जय, बिहारी जी महाराज की वृंदावन चंजू की समस्त आचार्य की, गुरुदेव चरणारविंद की, रंगीले बिहारी बिहारन की, रंगीली प्रिया बिहारी बिहारन की वचन का सिद्धांत की, अष्टादश सिद्धांत की, जय जय श्री हरिदास।